हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि बाई पशुओं को बाईपास फैट प्रोटीन खिलाने के फ़ायदे। यदि आप अपने पशुओं को बाईपास फैट और प्रोटीन खिलाने से क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिलेंगे और किस तरह के पॉइंट बताऊंगा, उस तरह के पॉइंट्स में यदि आपका पशु भी सम्मिलित होता है तो ये देख लेना चाहिए कि आपके पशुओं को बाईपास फैट प्रोटीन की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत है। यदि आप अपने पशु को बाईपास फैट और प्रोटीन यदि नहीं दे रहे हैं तो पशु में कई बार बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है और उसमें पशुओं का नुकसान ही, जैसे दूध देने वाले पशु हैं उनमें तो दूध की मात्रा बहुत ही डाउन हो जाती है और साथ में आप उस पशु को न जाने कितने किस तरह के पाउडर, लिक्विड, कैल्शियम, विटामिन देते हैं, फिर भी पशु में दूध की मात्रा नहीं बढ़ पाती है। और भी कई दिक्कत है, स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा। वीडियो लंबी हो सकती है, स्किप करके मैं देखना, पूरा देखना। साइंटिफिक तरीके से, वैज्ञानिक विधि से आपको बताऊंगा कि इस तरीके से बाईपास फैट व प्रोटीन पशुओं में काम करता है। देखो, सबसे पहले तो ये बताना चाहता हूँ कि जैसे यदि बाईपास फैट क्या होता है, प्रोटीन यदि बाईपास, बहुत इस तरह क्वेश्चन था कि बाईपास फैट होता क्या है। देखो, कोई भी यदि आप अपने पशुओं को यदि कोई भी आहार यदि आप खिलाते हैं तो रूमन में जाकर के क्रियाएं करता है। तो जो बाईपास फैट और प्रोटीन होती है, जैसे यदि आप अपने पशु को कुछ खिलाएंगे, जिस प्रकार से बाईपास फैट दी या प्रोटीन दी, तो रूमन से बाईपास होकर के इंटेस्टाइनल, स्मॉल इंटेस्टाइन है, वहाँ पर जाकर के संग्रहित हो जाता है और वहाँ से ये ऊर्जा पशु को मिलती है। क्रियाएं जो भी होती हैं उनकी, वो छोटी आंत में जाकर के ये क्रिया करता है, डायरेक्ट रूमन में न जा करके। और जो भी कोई हम आहार देते हैं पशुओं को, जैसे इस तरह से कोई भी जो चारा है, अदर है, जो भी यदि कुछ भी यदि पाउडर यदि आप खिला रहे हैं तो वह डायरेक्ट रूमन में जाता है, फिर वहाँ से जो प्रक्रियाएं होती हैं वो होती है, फिर आंत में इस तरह से ये प्रक्रिया करता रहता है। लेकिन उसमें आपके पशु को इतना बेटर रिजल्ट नहीं मिल पाता। जिस तरह से यदि आप अपने पशु को फैट बढ़ाने के लिए तेल ही देते हैं तो तेल जैसे डायरेक्ट रूमन में गया, रूमन में जाता है तो रूमन को भी एब्सेंट करता है और उसमें माइक्रोफ्लोरा को भी उसकी गति है उसको कम कर देता है। कई इस तरह के काम करता है जिससे पशु में साइड इफेक्ट ज़्यादा देखने को मिलते हैं। यदि आप बाईपास फैट और प्रोटीन देते हैं तो रूमन से बाईपास होकर के पशुओं में सबसे ज़्यादा एनर्जी मिलती है और पशुओं में अब्जॉर्ब भी ज़्यादा जल्दी होता है, पशुओं को ज़्यादा एनर्जी भी लगाने की ज़रूरत नहीं होती और जो भी उसके अंदर मिला हुआ होता है वह आपके पशुओं को ज़्यादा मिलता है। यानी आपकी जितनी भी उसमें एनर्जी डाली हुई होती है बाईपास फैट प्रोटीन में, वह आपके पशुओं को मिल जाती है। अब इसके फ़ायदे क्या हैं? देखो, यदि आपके पशु में एक बता रहा हूँ कि जब भी यदि आपका पशु कमज़ोर रहता है, आप कुछ इस तरह की दवा दे रहे हैं, कुछ इस तरह का आप लिक्विड दे रहे हैं, फिर भी आपके पशुओं की जो कमजोरी है वह दूर नहीं हो रही है, तब ये देखना चाहिए कि आपको इसकी ज़रूरत है। तो पशुओं को कमजोरी दूर करने के तौर पर इसका प्रयोग किया जाता है। और रही बात पशुओं में, जिस प्रकार से दुधारू पशु हैं उनमें दूध की मात्रा यदि डाउन हो गई है, दूध की मात्रा अचानक कम हो गई या दूध की मात्रा वैसे धीरे धीरे डाउन हो गई, तो उस स्थिति में इसका बहुत बड़ा रोल होता है। या ब्याने के बाद में पशु में दूध की मात्रा पीक पर नहीं आती है, जिस तरह से कोई भी पशु यदि जैसे डिलीवरी होती है ब्याने के बाद में 15 से 20-25 दिन के बीच में पशुओं में दूध की मात्रा पीक पर रहनी चाहिए। पीक का मतलब है कि उसके जितनी दूध की मात्रा होनी चाहिए उतनी रहनी चाहिए, लेकिन पशु में दूध की मात्रा उतनी नहीं बढ़ पाती है, तब भी इसकी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है बाईपास फैट व प्रोटीन की। कई बार पशु क्या है कि ब्याने के बाद में पशु समय पर हीट में नहीं आ पाता है, लंबा समय ले लेता है, समय पर हीट में नहीं आ पाता। जिस तरह से डेढ़ महीना हो गया, दो महीना, तीन महीना हो गया, लेकिन पशु हीट में नहीं आ पाता। कई बार तो इस तरह की समस्या होती है कि लगातार तीन छः महीने भी निकल जाते हैं, लेकिन पशु हीट में नहीं आ पाता है। तो उस स्थिति को सुधारने में भी बाईपास फैट व प्रोटीन का बहुत बड़ा रोल होता है। इसी के साथ साथ पशु जिस तरह से गाभिन नहीं हो रहा है, यानी गाभिन गर्भ धारण नहीं कर पा रहा है, तभी पशु में बाईपास फैट प्रोटीन की आवश्यकता होती है। ये तो देखो कॉमन बातें हैं, ये पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार देखा होगा कि पशु में ब्याने से पहले पशु की एनर्जी है वह डाउन होना स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि एनर्जी डाउन इसलिए होना स्टार्ट हो जाती है कि उसके अंदर जो बच्चा है और पशुओं को एनर्जी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो उस स्थिति में कई बार जो पशुपालक क्या करते हैं कि पशुओं को जैसे प्रेग्नेंट होता है तो उसमें पशुओं की जो बांट है, यानी जो फीड सप्लीमेंट जो दे रहे हैं दाना मिश्रण, उसकी मात्रा बढ़ा देते हैं, क्योंकि ताकि पशु को एनर्जी मिले। लेकिन उसमें कई बार उसमें साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। जैसे यदि वो दाना मिश्रण देते हैं, दाने की मात्रा बढ़ाते हैं, तो पशुओं की जो रूमन की जो पीएच है वह अप, अप या डाउन हो जाती है, जिससे कि पशु में कहीं पर बहुत ज़्यादातर क्या होती है कि ज़्यादा अनाज दे रहे हैं तो डाउन होती है, डाउन होती है तो एसिड बनता है, एसिड बनता है तो कई बार पशु में कई तरह की दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं। पशु में लेमनेस है, अकड़न है, जकड़न है, जिस तरह से नॉर्मल भाषा में कई बार इस तरह से बोलते हैं कि पशु में अकड़न जकड़न हो गई, ज़्यादा अनाज दे दिया तो वो होती है। कई बार इसमें एस एसिडोसिस की शिकायत या मेस्टाइटिस, थनू से संबंधित कोई दिक्कत पशु में देखने को मिल जाती है। ब्याने से पहले ही थनू में सूजन आ जाती है, थनू में स्वेलिंग आ जाती है या अदर तरह के रोग भी देखने को मिल सकते हैं। तो उस तरह की स्थिति से बचने के लिए भी पशुओं को बाईपास फैट व प्रोटीन दिया जाता है, सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। जो ब्याने के बाद में भी यदि पशुओं को यदि आप देंगे तो भी आपको बेटर रिजल्ट मिलेगा। अब देना कितना चाहिए, कितने दिन देना चाहिए, कितनी डोज देनी चाहिए और कैसे कैसे उपलब्ध होता है।
देखो, पशुओं को ब्याने से एक महीने पहले, यदि जैसे यदि आपके पशु के ब्याने का एक महीना बच्चा है तो उससे एक महीना पहले ही पशु को बाईपास फैट व प्रोटीन देना स्टार्ट कर देने चाहिए। बहुत और लगातार पशु को तीन महीने यानी नब्बे दिन तक आप कंटिन्यूटी ब्याने के बाद में भी दो महीने तक यदि आप उस पशु को ये बाईपास फैट प्रोटीन देंगे तो पशु की कमजोरी भी नहीं आएगी, पशु को नेगेटिव एनर्जी में जाने से नहीं रोकेगा। कई बार पशु में ब्याने के बाद में पशु की एनर्जी बहुत ज़्यादा डाउन होती है तो उस एनर्जी को बैलेंस करता है, जिससे कि पशु में दूध की मात्रा कम न हो। बहुत बड़ा रोल है दूध बढ़ाने में, तो इसका बहुत बड़ा रोल है दूध बढ़ाने और कमजोरी दूर करने में बाईपास फैट प्रोटीन का। तो जो भी यदि आप दूध बढ़ाने के जो भी अदर जितने भी जो एलिमेंट्स पाउडर जो भी दाना मिश्रण यदि आप दे रहे हैं उनके साथ यदि आप bypass fat protein powder add कर देंगे तो आपको अलग ही रिजल्ट देखने को मिलेगा। देना आप कौन सी कंपनी का आता है, कैसे आता है, किसी भी अच्छे ब्रांड का लेके आए बाईपास फैट और प्रोटीन जो, और देना कितना है, डेढ़ सौ ग्राम से लेकर के तीन सौ ग्राम पर डे, ये इसकी डोज होती है, डेढ़ सौ ग्राम से लेकर के तीन सौ ग्राम पर डे। जिन पशुओं का बॉडी वेट ज़्यादा है, पाँच सौ से चार सौ, पाँच सौ, छह सौ के जी तक है, तो इन्हें आप तीन सौ ग्राम पर डे। जिन पशुओं का बॉडी वेट कम है तो इन्हें आप डेढ़ सौ ग्राम पर डे के हिसाब से लगातार उन पशुओं को देते रहें। अब बहुत इस तरह के पाउडर आते हैं, कौन सा इस तरह का पाउडर है, तो आपको मैं जिस तरह से एलएमपी का आता है, खुराक यदि उपलब्ध नहीं हो पाता है तो महंगा ज़रूर आता है, क्योंकि जिस प्रकार से डेढ़ के जी का तीन सौ रुपये के लगभग आता है तो इसकी डोज महंगी हो जाती है। लेकिन आप इकट्ठा भी लेके आ सकते हैं, जिस तरह से पचास के जी, साठ के जी, बहुत अच्छे तरह के ब्रांड हैं, अच्छे अच्छे ब्रांड जिस तरह से कंपनियों के, उससे आप ला सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर माइक्रो और मैक्रो एलिमेंट्स भी इस पाउडर के अंदर मिले हुए होते हैं, तो वो भी आप लाएँ। ज़्यादा डोज में लेकर के आएंगे तो सस्ता पड़ेगा। और साथ में आप इसको मिनरल मिक्सर ऐड भी कर दें पशुओं में। बाईपास फैट प्रोटीन दे रहे हैं तो बहुत इस तरह कमेंट्स आते हैं कि उसमें मिनरल मिक्सर आराम से ऐड करें। पचास ग्राम आप मिनरल मिक्सर पाउडर भी साथ में देते रहें ताकि पशु में किसी भी तरह की मिनरल डेफिशिएंसी न हो और आपके पशु में इस तरह की किसी भी तरह की दिक्कतों का सामना न करना पड़े। तो सबसे ज़्यादा फायदा है पशुओं को बाईपास फैट प्रोटीन देने के, बेनिफिट ही बेनिफिट है, नुकसान ना के बराबर है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक या वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की कोई वीडियो चाहिए जिस तरह की आप कमेंट में लिखें, सही साइंटिफिक तरीके से आपको इस चैनल पर ऐसी वीडियो मिलती रहेंगी। धन्यवाद।